बिग बॉस 16 के घर में फाइनली बिग बॉस के कंटेस्टेंस को मिल गया है उनका दूसरा कैपटन जी हाँ हाला कि दूसरी कैपटन भी निम्रित ही थी लेकिन अब कोई और शक्स घर का कैपटन बन चुका है बन चुकी है नहीं जी हाँ कौन सा शक्स बना है कैप्टन चलिए आपको हम बताते हैं वल हलो गाइज और वेलकम टू फीफा फूल्स मैं हूँ जोती नाहाग जैसा मैंने कहा कि घर के अंदर सेकेंड कैप्टन बन चुके हैं और ये कौन बने हैं सबसे पहले तो बिद बॉस के घर में इस वक्त अगर एक कंटेस्टेंट हर जगा अपनी राय दे रहा है हर जगा involved होने के at least कोशिश कर रहा है for the start तो वो है गौतम विग गौतम यहां की बात वहां भी कर रहे है और वहां पर discussion भी कर रहे है शालीन भी for that matter काफी जादा involved है लेकिन बाहर शालीन को positive response नहीं बल रहा है इसलिए उनके captain बनने के chances घर के अंदर भी थोड़े कम है क्योंकि घर में भी बहुत जादा लोग उन पर trust नहीं करते हैं लेकिन गौतम जो है वो कही न कहीं सबसे दोस्ती भी बरकरार किये हुए है और गेम भी अच्छे से खेल रहे है फिलहाल के लिए तो ऐसे में गौतम विग बन गए है घर के दूसरे captain जी हाँ गौतम विग ने ले ली है निमरित को और की जगा देखे गौतम और निमरित एक दूसरे को बहुत अच्छे से support करते हैं गौतम और निमरित बहुत ऐसे contestants हैं दोनों फिलहाल जो एक दूसरे के लिए सबसे top पर है यानि कि गौतम की first priority निमरित है और निमरित की first priority गौतम है अब रही बात बाकी contestants की बाकी contestants में से कई सार ऐसे लोग हैं जिन्हें शायद शालीन से problem हो या टीना से हो या निमरित से हो लेकिन गौतम ने सब के साथ अच्छे से बना कर रखी है इसलिए गौतम के साथ फिलहाल या बाद में भी किसी को कोई problem नहीं है गौतम की अंकित से भी बात होती है उनकी अब्दू से भी बात होती है उनकी MC Stan से बात होती है साजसर से बात होती है स्रिजिता से या फिर प्रियांका से सबसे उनकी एक high hello है अच्छी conversation है अर्चना से भी बात होती है हाल ही में जब चावल वाला मैटर हुआ था उन्हें अर्चना को जम कर सपोर्ट किया था इन फाक्ट उन्हें अर्चना का साथ दिया था कहा था कि सुंबल की गलती है अगर हमारे खाने का सुंबल जो है उनके पास राश्णिंग है उन्हें अगर आटा देना होता है है चावल देना होता है तो वो उन्हें दे देना चाहिए अर्चना कपसे पूछ रही है चिला रही है एक्सेक्टर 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 तो एक ओवर ओल जो है हर तरफ से हर कोई गौतम को सपोर्ट कर सकता है और इसलिए उन्होंने सपोर्ट किया भी है और गौतम विग बन गए है इस सीजन के दूसरे कैप्टन निमरित को तो विग बॉस ने एंटर करते ही कैप्टन की उपाधी दे दी थी फिर दूसरी बार भी निमरित ही कैप्टन रही और अब तीसरा टैग जो है वो आ गया है गौतम विग के नाम अब आप मैं बताई कि गौतम के कैप्टन बनने से आप कितने खुश हैं और उससे के साथ-साथ जैसा मैंने कहा कि ये जो सीजन होने वाला है ये ऐसा नहीं होने वाला है कि यूनो हर हफते में एक कोई कैप्टन बनेगा कभी भी जिस मुमेंट कैप्टन ने धील छोड़ी उसी वक्त वो कैप्टन सी से बरखास्त हो जाएगा बाइविक बॉस सो आपको क्या है कहना इस बात पर और क्या ओतम की कैप्टन बनने पर आपकी क्या है राय पताईएगा